एक नए वीडियो में आपका पुना एक नए टापिक के साथ स्वागत है इसमें हम लोग वाइरस है हाव डिसकवर्ड कैसे वाइरस की फर्स टाइम खोज हुई इसके करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं और वहाई काल कनेक्टिंग लिंक्स और इसे हम लोग संयोजक कडिक क्यों ग तो इसमें हम लोग ट्रिक देखने से पहले कुछ बेसिक चीजें हम लोगो देखनी पड़ेगी और उसके बाद हम लोग उस ट्रिक को देखेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा तो सबस्क्राइब यहां देखते हैं हम लोग विसाडू जिसे आप वाइरस भी काते हैं लेटिन भासा में वाइरस वी यहां पे होगा वाइरस का अर्थ है प्वाइजन अर्थाथ विस और विसाडू है माइक्रोइसकोपिक और यू नान सेल्लोर आपका सकते हैं आग अथवा आर्णे में से क्योल एक ही इसमें होता है तो सबसे पहले जिसमें वाइरस की खोज हुई वह था एक टुबैको लीप और उसमें जिस वाइरस की सबसे पहले हो खोज ही उसका लाम था टीमबी तवैको मोझाएक वाइरस आप यहां इसका स्ट्रुक्चर देख सकते है तोबे को मुझे एक वायरस से समधिक आप प्रस्ण आप से पूछे आते हैं कि इसका साइज कैसा होता है या सेप कैसा होता है चाड़ा कार होता है राट से इसका होता है और यह मुक्रूब से 94 पर्सिंग इसमें प्रोटीन पायाते जैसर यक्ति आप देख रहे हैं इसमें पर्शु संध सम nuh technique अम्ल पढ़ाएं की घर अटिए दिच्करण होता है और आप यह अलो इसका सब एक स्टूर से मिलिए घर ब्रेक्ट्क जाता है अर्य। इसकी खोज होई थी, तो how it discovered first time, हमने भी आप से बात की थी, उसमें वीडियो की beginning में की, हम लोग किन बिंदूं के अंदर बात करने वाले हैं, तो यहां पर सबसे पहले हम लोग देख सकते हैं, how it discovered first time, पहली बार इसकी खोज, कैसे ही और किस ने किया, तो आप यहां देख सकते हैं, जो discovery है, लीप में हुई थी जिसकी, रूस के जीवग्यानिक थे, डीजे आयवानो वस्की, आप आयवानो वस्की के नाम से इसे इन्हाद कर सकते हैं, इन्होंने 1892 में टुबैको लीप में इसकी खोज की थी, और वो टुबैको मुझा एक तो आता यहां रोग जिवार से भी सूष मकडों की द्वारा उत्पन होता, यह उन्होंने आइडेंटिफाई किया, और बिंजेरिक ने प्रयोग द्वारा आयवानो वस्की जो साइंटिस्ट है, के कतन की उन्होंने पुष्टी की, कि जिवार रहित रोग उत्पादक तरल को बिंजेरिक धलूई पास्टन ने कंटेगियम, वाइवम, फ्लॉइडियम नाम दिया, और बाद में इसे उन्होंने ही भी साडू नाम दे दिया, आगे चलकर के स्टैनले मिलर साब जो है उन्होंने टीमबी तोबे को मुझा एक डिजीज से भी साव का क्रिश्टीली किया और इसके जिसके लिए उन्हें 1935 में नोबल पुरुषकार से सम्मानित किया गया अब तोब श्रशना देखते हैं इसके बाद इसका लोग ट्रिक देख लेंगे तो यहां पर जो करेक्टरिस्टिक की बाद करते हैं दूसरे बिंदु के अंदगत इसके लच्छड के आता है तो इसमें लोग ऐसे दो भागों में देखेंगे इसका जो स्ट्रक्शर है तो स्ट्रक्शर होता आँसे है तो बिसाड जो माइक्रो नियुजियम पार्टिकल होते हैं और इनका परिमाप विटी नैंू मीटर से थीहंडेडेन रूमीटर होता है और सबसे चोटा जहां इसमालेस इरस होता है उसे मुसें नोडिकाते तो आयको नेक्रोसिस बिसाडू जिसका परिमाप 179 मीटर होता है तभी आपने जनरली देख लिया कि 20 से 300 22 300 नेनो मीटर इनका नार्मल साइज है लेकि उससे भी छोटा है 179 नेनो मीटर तो ठीकर जिसे हम लोग सबसे सिस्मालेस्ट बीषाड रुकाते हैं प्लांट में तो बेकर नेक्रोशी से इसका नाव रखा गया महट रोक पीछाड़ ते सबसे बड़ा है आप से जंत भी साड़ पूछा गया लार्जिस्ट यह सबसे बड़ा इनमल भी साड़ उसे बुलते हैं तो तो ता जोर भी साड़ सबसे बड़ा को सबसे चोड़ा आपने देख लिया है अब अब जनरली उनके उपर इन्विल्प पाया जाता है इन्विल्प माने इसके उपर यह जो ग्रीनिस ट्रक्षर आपको देख रहा है दिख रहा है इसको बाहर से घेरे रहता है यह प्रोटीन से बना हुआ होता है मने कवर्ड वैक्टीरिया वाइरस आप कहेंगे इसको तो आप से कभी के पुछा रहता है एक दो की नाम बताईए तो यह आप बता सकते हैं आप एचाईबी का नाम आपने सुना होगा है इस वाइरस एससे हैं जो 解 узнаu वाइरस है इनके वर शेट को प्रोटीन का कोर्ट पाए वाइच इश़ा नेरी वाइरस वाइरस से फिर भीος जिसंEMA Google कोई कभर नहीं होता यह इसके अंतर डिérique पाय जा रहा है और साथी साथ यह एक अलग से लियर इसमें दिख रही है जो कैश्चित प्रोटीन से मलब बना होता है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसमें दिखा रहा है इनविलब प्रोटीन जो इसको और पर प्रोटीन लगी हुई है अभी आपने कुरोना वाइरस देखा होगा वो भी इसी तरह से आपको दिखता है उसके और अंदर चलेंगे तो हम लोग आप देखे वाइरल टेगमिंट है और अंदर चलेंगे तो यह नुकलियो कैपसिड है एक प्रोटीन है जो जो चारोर से वाइरल जीनोम को जिसे आप आर्ने काते हैं को क्या करता है गर कर के रखता तो यह जुष आप स्फेरीकल इस्ट्थर देख रहे हैं एक वाइरस का जेनरल सरचना है एकदम जनेर सरचना की बात बात बशाड़ों के एकदम सामानसरचना कि हम भी लोग बात करेंगे तो इसमें आपको मोक्रू करूभ स मिलने हरा आ जिए आपकाते है केपसौ मियर और कॉर सेंट्रल आग कहाँ कि इसमें उसका जीनोम होता ए और जीनोम में डी ने आरने जेनरिक मिटेरियल होता है और इसके उपर एट एई इञिів होता है तो तीन चीजें उसमें होगी एक तो यह उनविलब होगा और दुसरा इ यह देखते हैं बहुत प्रतिर्शित आपका ट्रिक को केरफुरी समझेंगे तभी आप अपलाई कर पाएंगे और आपको बहुत साजी चीज़े याद नहीं करने पड़ेगी तो यहां देखिए सबसे पहले वायरस की दिस्कुबरी किसंगे कि आईवार दॉस्के यह था निकलेगा तो यहां पर रटने की आउसकता है आई निकलेगा तो आई से आउनी ऊश्की थी अबम निस्ट सब्दा रतार बीशाडू निब आप भी साडू बोलते हैं बीशाडू का मतलब क्या होता है अभी आपने पीशे देखा 20 का मतलग होता है 20 तो बाव से विशाडू और फिर इसके पहले अलफावेट से हम लोग 20 से 20 मान लेगे तो यह आपको रटना नहीं पड़ेगा उसके बाद आगे चलेंगे हू काल बशाड बसले सब्से पहले बीशाड हा प्रयोक इसने किआं है किसने इसे कहां तो यहां पर तक इंजेach रहा है कि बख् Conference कि ए और से क्रिश्चल के रूप में सबसे पहले से प्राप डिसने किए कृस्टल को सब्द कर पुछ रहा है तो इसमालेस्ट में भी आपको मिल जा रहा है यहां पर हिंदी सब्सक्राइब आपको मिलेगा तो सबसे छोटा माने टीन वाइरस तो टुबैको नेक्रोसिस वाइरस यह पौधों में होता है ठीक है और इनमल में जब आएगा तो वो खुर्पका और मुपका जो रोग पैदा करता है वो दस माइकरान का होता है तो आपको यहां पर प्लांट की बात चलिए सबसे छोटा जो इसमालेस्ट वाइरस है वो टीन ठीके तो यहां भी लार्जिस से समझ सकते हैं इसको तो लार्जिस का टी इंगलिस वाले सब्से आप ले सकते हैं तो टी का मरलाब यहां पर टीएफ़भी जो सबसे बड़ा वारस है उसका क्या नाम है टीएफ़भी टीयफ़भी इसे आप बोल सकते हैं PAYERAT FIBER VIRUS तो पैरत FIBER VIRUS मी बोल सकते हैं, लेकिन T लिखा है तो T से TOTA FIBER VIRUS, आप बोलेगे थो TOTA FIBER VIRUS, तो असाने से आप यहां से यह सार्ट्रिक नोट कर सकते हैं और इससे आप कम से कम इन छे प्रसुनों को लर्ण कर सकते हैं, जो आपका एक नंबर शेवर करा देगा आके चलते से सरशनाई बात करते हैं अभी हम लोगों ने चित्र में देखा वह चीज़ आप मिलेगा आपको सभी पिशाड़ों के इंदर में अनुवांसिक पदार्थ के रूप में DNA यत्वा RNA पाय जाता है और अनुवांसिक पदार्थ प्रोट संपूर कर जो संक्रमड फैलाने में सच्छम हो वह बिशाड़ों का लाता है कुछ बिशाड़ों जिसे हर्पी जैन फिलेंचा भिशाड़ों में कैप्षिड के बाहर एक आवरड भी पाय जाता है और इन बिशाड़ों में निकली अमलों से संबंद कुछ इंजाइं भी प था एक प्रस्न ये भी एं किसे कनेक्टिक लिंक क्यों काते हैं हम लोग विशाड़ों को सजी जगत और निर्जी जगत का सहुज जगड़ी हम लोग इसलिए मांदे हैं क्यों कि इसमें दोनों की लच्छड़ आ जाते हैं पाधब बिशाड़ों में अनौवाजी पता आर होता है जबकि जनतु विशाडूं में आरेने या डिने दोनों होता है यहां हम लोगों तो आस करेक्टर बारी बार इसके पहले हम सजीओं के निर्जीओं की समान लच्छर देखेंगे यहां देख सकते हैं जब यह किसी जीबीत कोश्का के बाहर आता है तो निर्जीओं के रूप में पढ़ा रह सकता है जब भी है किसी सजीओं कोश्का के अंदर प्रवेश करेगा तो यह सजीओं की तरह ब्युहार करेगा कैसे ब्युहार करेगा अभी आगे हम लोग देखेंगे सबस्पहले निर्जीओं की तरह देख लेते हैं इनका कोई निश्चित कोश्की इसरचना नहीं होती क्योंकि कोश्की होता पहले में लोग देख दे ह menor कोश्का ब barr Judith अगरे नहीं होते हैं मानने ततानी शच्पwritten Himself में नहीं होता इसbersक्वा दूप क 59 करड़ किया जा सकत है बैसे हम हम लोग citizens रखते हैं विशे को इनको ईपक्रिस्टल क कर सकते हैं इस्टो यह जब किसी living cell के अंदर प्रवेश कर जाएंगी तो कैसा लच्छड प्रिजेंट करेंगे अपने प्रस्तुत करेंगे वह आप यहां देख सकते हैं सद्धियों के लच्छड लिविंग करेक्टर्स बिशाडू सद्धियों की समानिमली के लच्छड दरसाते हैं ऄटर्व अन्वांसि Martin पडार्त इन सद्धियों के वाढ़ वीशाडू में डिन तवार्यने अन्वा всभ पदार्त पाई also माने इसमें परिभारतन होता है है जैए आपका जो को और बार आप अपना है इसकी पेडिवर नहीं हो वारी है यह वीडियो मैं इसमें बना रहा है जो कोरोना का संक्रमर चारो दरफ है और अपने उन मित्रों को हेल्प करने के लिए जो घर में बैटके आनलाइन अश्टी कर रहे हैं तो इसे आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट वीडियो की अपडेट पा सकते हैं और आप कोई कर लिए पर आता है तो उसे आप इसमें कमेंट करके कोशन के रूप में परूश सकते हैं अब यहां तेसे सजी कोश का में बिसार जो होता है मुल्टिप्लाइ करता है संख्या में बृत्धी करता है एक से दो दो से चार चार जार और यह हीट या डार जो इसका अभी तो हम लोगों ने आपे फाइब करेक्टर देख लिए या मुखरुब से छटा करेक्टर था थ्रास देख लेते हैं कि जो भी साड़ होते हैं अभी कल्पी और वाहिकारी परजी भी होते हैं और सजीव कोश्काओं के बाहरे नुकलिय प्रोटीन के कड होते है श्काने के लिए य 보면 देनने आर ने होता है लेकि इसका उप्यों करने कि लिए मेंटबोलिक मशीनरी नहीं होता है लेकि जैसे किसी सजीव कोिекा में पूसत कोश्काओं में पोचेंगे तो डी नके आरने पोसद के अनुवांसी मता धरे हैं जीनोम को यह निस्क्री कर देंगे। अब पोसद कोश्या के उपापच साधन का उप्योग अपने न्यॉक्लिक अमल, प्रोटीन सवस्लिशन के लिए। बने आपकी मसीनरी का यूज करेंगे जो कोशिया में आपके DNA, RNA, Nucleus, बहुत सारे कोशिकांगेवन का यूज करने लगी गाए इसके फ़ल सुरूब बिशाड़ों के गोड़ने आप पचरूद बन पचरूद आपका सद है बहुत अधिक मातरय में की बिद्धी होने लगती वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताए और लाइक करना ना बोले धन्यवाद